इसलिए नहीं कि कोई बाहर चला जाए।
याद रहे, पाकिस्तान को यह जंग हमेशा याद रहनी चाहिए।
Guys Ranbir Kapoor की मूवी Animal ने Box office पर ले लिया है ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर का टेक। तो वहीं Shahrukh Khan की मूवी Dunki भी Box office पर रिकॉर्ड तोड़ कमाई करने के लिए बिल्कुल तैयार बैठी है, क्योंकि इस मूवी की जो ओवरसीज मार्केट में बुकिंग है वो जोरों शोरों से चल रही है। तो वहीं Salaar भी Dunki के एक दिन बाद Box office पर होगी रिलीज और ये मूवी भी Box office पर देगी Dunki को टक्कर। और साम बहादुर मूवी ने ले लिया है Box office पर हिट का टेक। हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Box office Score में। और गाइस आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ साम बहादुर और Animal मूवी की Box office रिपोर्ट, तो वहीं Dunki और Salaar मूवी की एडवांस बुकिंग की रिपोर्ट। तो गाइस अगर सबसे पहले बात कर ले विकी कौशल की मूवी साम बहादुर की, तो गाइस ये movie Hindi language biographical war drama movie है और इस मूवी को डायरेक्ट किया था मेघना गुलजार ने। गाइस इस मूवी में विकी कौशल के साथ फातिमा सना शेख और सान्या मल्होत्रा नजर आई थी। गाइस मूवी का बजट था पचपन करोड़ रुपए और इस मूवी ने Box office पर काफी ज्यादा कमाई करके सुपर हिट का टेक ले लिया है। तो गाइस अगर आप बात कर ले इस मूवी के Box office collection की, तो इस मूवी ने अपने फर्स्ट वीक में इंडियन नेट कलेक्शन कर लिया है अड़तीस करोड़ अस्सी लाख रुपए का। तो वहीं अपने दूसरे वीक में कमा लिए हैं लगभग सत्ताईस करोड़ दस लाख रुपए। तो अगर आप बात करिए आज यानी कि इसके पंद्रहवें दिन के Box office collection की, तो गाइज आज की ऑक्यूपेंसी काफी बढ़िया बनी हुई है और ये मूवी आज लगभग दो करोड़ दस लाख रुपए का कारोबार कर सकती है। तो इस मूवी का पंद्रह दिनों का इंडियन नेट कलेक्शन आ रहा है अड़सठ करोड़ रुपए, तो वहीं ऑल इंडिया ग्रोस कलेक्शन आ रहा है इक्यासी करोड़ रुपए। और ओवरसीज मार्केट में ये मूवी अब तक तेरह करोड़ रुपए का कारोबार कर चुकी है, यानी कि इस मूवी का पंद्रह दिनों का total world wide gross collection आ रहा है चौरानवे करोड़ रुपए। और गाइस साम बहादुर हो गई है Box office पर सुपर हिट।
अगर तुझे हो गया कुछ, सारी दुनिया जला दे।
तो गाइस अगर हम बात कर ले Ranbir Kapoor की मूवी Animal की, तो गाइस ये movie Hindi language action thriller movie है और ये मूवी बनकर तैयार हुई थी Sandeep Reddy Vanga के डायरेक्शन में और इनका डायरेक्शन होने की वजह से भी इस मूवी को Box office पर काफी ज्यादा भरपूर फायदा मिला है। तो गाइस इस मूवी में Ranbir Kapoor के साथ अनिल कपूर, Bobby Deol और Rashmika Mandanna नजर आई है। तो वही मूवी का बजट था एक सौ पैंतीस करोड़ रुपए और इस मूवी ने Box office पर इसका कई ज्यादा गुना कमा लिया है। तो गाइस इस मूवी ने अपने पहले वीक में कमाई की है तीन सौ अड़तीस करोड़ तिरसठ लाख रुपए की। तो वहीं अपने दूसरे वीक में कलेक्शन कर लिया है लगभग एक सौ बयालीस करोड़ इकसठ लाख रुपए की। अगर अब बात करें आज यानी कि इसके पंद्रहवें दिन की कलेक्शन की, तो गाइज आज की ऑक्यूपेंसी काफी बढ़िया बनी हुई है और ये मूवी आज लगभग नौ करोड़ पचास लाख रुपए का कारोबार कर सकती है। तो इस मूवी का पंद्रह दिनों का ऑल इंडिया नेट कलेक्शन आ रहा है चार सौ नब्बे करोड़ चौबीस लाख रुपए। तो वहीं ऑल इंडिया ग्रोस कलेक्शन आ रहा है पांच सौ पिचासी करोड़ रुपए। और ओवरसीज मार्केट में इस मूवी ने अब तक दो सौ अठारह करोड़ रुपए का कारोबार कर लिया है, यानी कि इस मूवी का पंद्रह दिनों का total world wide gross collection आ रहा है आठ सौ तीन करोड़ रुपए। यस गाइस, Animal मूवी आठ सौ करोड़ क्लब में शामिल हो गई है। अब देखना यह है कि ये मूवी लाइफ टाइम कितने करोड़ का कलेक्शन कर पाती है।
ओ,
ये कहानी मैंने शुरू की थी तो खत्म भी मैं ही करूंगा।
और वहीं गाइस अगर आप बात कर ले राजकुमार हिरानी के डायरेक्शन बनी मूवी Dunki की, तो गाइस ये movie Hindi language action comedy movie है और मूवी रिलीज होने जा रही है 21 दिसंबर को। और गाइस इस मूवी को प्रोड्यूस किया है रेड चिलीज एंटरटेनमेंट और जियो स्टूडियोज ने। गाइस इस मूवी में Shahrukh Khan के साथ तापसी पन्नू, विक्की कौशल और बोमन ईरानी जैसे कलाकार नजर आने वाले हैं। तो वहीं मूवी का बजट है 120 करोड़ रुपए, यानी कि इस मूवी को Box office पर हिट होने के लिए कम से कम 130 करोड़ रुपए की कमाई करनी होगी। और जिस तरह से इस मूवी की एडवांस बुकिंग ओवरसीज मार्केट में चल रही है, वो देखकर कह सकते हैं कि ये मूवी Box office पर अपने पहले वीकेंड पर ही हिट का टैग ले जाएगी। तो गाइज इस मूवी की अब तक ओवरसीज मार्केट में यूएसए में बुकिंग हो चुकी है चार लाख तिहत्तर हजार डॉलर्स की, तो वहीं यूके में बुकिंग हो चुकी है दो लाख सोलह हजार डॉलर्स की, तो वहीं ऑस्ट्रेलिया में बुकिंग हो चुकी है तीन लाख बारह हजार डॉलर्स की और गल्फ कंट्रीज में बुकिंग हो चुकी है एक लाख पिचासी हजार डॉलर्स की, तो वहीं जर्मनी में बुकिंग हो चुकी है एक लाख तेईस हजार डॉलर्स की और बाकी की जो कंट्रीज है वहां बुकिंग हो चुकी है एक लाख छियालीस हजार डॉलर्स की। यानी कि इस मूवी ने ओवरसीज मार्केट में टोटल बुकिंग की है लगभग 1.45 मिलियन डॉलर्स की, यानी कि इंडियन रुपीस में 12 करोड़ 20 लाख रुपए की। और वहीं अगर हम बात कर लें Prabhas की मूवी Salaar पार्ट वन की, तो गाइज ये movie Telugu language action thriller movie है और इस मूवी को तेलुगु के अलावा हिंदी, कन्नड़ा, मलयालम और तमिल लैंग्वेज में भी रिलीज किया जा रहा है। गाइज मूवी बनकर तैयार हुई है प्रशांत नील के डायरेक्शन में, यानी कि इस मूवी को इसका फायदा मिलने वाला है और ये मूवी इसकी वजह से भी Box office पर कमाई करने वाली है। तो गाइज इस मूवी में Prabhas के साथ पृथ्वीराज, श्रुति हासन और जगपति बाबू जैसे कलाकार नजर आए हैं और मूवी का बजट है 400 करोड़ रुपए, यानी कि इस मूवी को Box office पर हिट होने के लिए कम से कम 430 करोड़ रुपए की कमाई करनी होगी। और वहीं अगर आप बात कर लें इस मूवी के एडवांस बुकिंग कलेक्शन की, तो गाइज इस मूवी ने यूएसए में अब तक बुकिंग की है नौ लाख तिरपन हजार डॉलर्स की, तो वहीं यूके में बुकिंग हो चुकी है तीन लाख सत्यासी हजार डॉलर्स की, तो वहीं ऑस्ट्रेलिया में बुकिंग हो चुकी है दो लाख इक्यावन हजार डॉलर्स की, तो वहीं गल्फ कंट्रीज में बुकिंग हो चुकी है अट्ठासी हजार डॉलर्स की और जर्मनी में अब तक इस मूवी ने बुकिंग की है बहत्तर हजार डॉलर्स की, तो वहीं बाकी की जो कंट्रीज है वहां अब तक बुकिंग हुई है एक लाख बत्तीस हजार डॉलर्स की, यानी कि इस मूवी ने ओवरसीज मार्केट में अब तक टोटल बुकिंग की है 1.92 मिलियन डॉलर्स की, यानी कि इंडियन रुपीस में लगभग 16 करोड़ रुपए की। तो गाइज ये थी Dunki और Salaar मूवी की एडवांस बुकिंग की रिपोर्ट। तो वहीं Animal और साम बहादुर की Box office की रिपोर्ट। आप लोग को वीडियो कैसा लगा कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें और अगर आप लोग भी Dunki और Salaar मूवी को लेकर एक्साइटेड है तो मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और अगर चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि आपको मिलती रहेगी इस चैनल पे हर मूवी की Box office रिपोर्ट। अब मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।